Hi guys, welcome to creating wealth. तो एक बार देख लेते हैं गोदरेज प्रॉपर्टीज़ के किस तरीके से जो है Results आते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ पे इनकम की अगर बात करेंगे तो शानदार जो है इनकम के अंदर ग्रोथ है, 1522 करोड़ की जो है इनकम होती हुई दिख रही है। मल्टीफोल्ड जो है इनकम में ग्रोथ देखने को मिल रही है प्रीवियस क्वार्टर प्रीवियस ईयर वाले क्वार्टर से। और प्रॉफिट की अगर बात करेंगे तो दो सौ अट्ठावन करोड़ का जो है प्रॉफिट कंपनी ने जो है इस बार पोस्ट किया है। शानदार नतीजे, जैसा मैं आपको जो है बोल रहा था कि ये कंपनी जो है चौंका सकती है नतीजों से, शानदार नतीजे हैं। प्रीवियस क्वार्टर में उनतालीस करोड़ का था और प्रीवियस ईयर में तो एक सौ इक्यानवे करोड़ का जो है कंपनी ने लॉस पोस्ट किया था। धीरे धीरे करके इसके जो है नतीजे सुधरते हुए दिख रहे हैं, परफॉर्मेंस इसकी जो है धीरे धीरे करके जो है सुधरती हुई दिख रही है। आने वाले टाइम में ये कंपनी जो है वाकई में धूम मचा सकती है, जिस तरीके की जो है इसकी परफॉर्मेंस आती हुई दिख रही है। आप यहाँ पे एक बार बात कर लेते हैं कि किस तरीके से जो है F Y twenty one to F Y twenty two के नतीजे हैं, वो भी एक बार जो है चेक कर लेते हैं कैसे जो है आते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे अगर बात करें कि F Y twenty one to F Y twenty two, तो आप देखेंगे तेरह सौ तैंतीस करोड़ की जो है इनकम थी एफ वाई ट्वेंटी वन के अंदर, जो अब पच्चीस सौ पिचासी करोड़ की जो है होती हुई दिख रही है। और एफ वाई ट्वेंटी वन के अंदर कंपनी ने जो है लॉस पोस्ट किया था लगभग लगभग एक सौ नब्बे करोड़ का, जो कि अब देखेंगे तो साढ़े तीन सौ करोड़ का प्रॉफिट है। तो लॉस से एक तो ज़बरदस्त प्रॉफिट में आती हुई दिखी है। आगे की जो है अगर मैनेजमेंट की कमेंट्री की अगर बात करें या रियल एस्टेट सेक्टर की अगर बात करें, धीरे धीरे करके जो है ग्रोथ है। हालांकि ठीक है, इनपुट कॉस्ट एक अच्छी खासी बढ़ती हुई दिख रही है, लेकिन तब भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक्स ऐसे हैं कि इनके अंदर कहीं ना कहीं आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर लेवल से जो है शिप कर सकते हैं। बढ़िया ग्रोथ जो है आने वाले तीन चार साल की अगर बात करी जाए, उस अगर आप व्यू को लेके चल रहे हैं, बिल्कुल जो है गोदरेज प्रॉपर्टी मुझे लगता है एक बहुत ही सॉलिड जो है रियल एस्टेट सेक्टर में जो है थीम प्ले कर सकता है। बिल्कुल जो है इस स्टॉक को बाई करा जा सकता है और इस स्टॉक को जो है होल्ड करके रखा जा सकता है। एक बार चार्ट पैटर्न देख लेते हैं। सोलह सौ रुपये के आसपास जो है स्टॉक इस समय पर ट्रेड हो रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न जो है मैं आपके सामने रखूं तो देखेंगे करीब साढ़े पाँच सौ परसेंट का इसने जो है रिटर्न दिया है। छब्बीस सौ रुपये का जो है स्टॉक था ये, छब्बीस सौ का इसने जो है हाई लगाया है। वहाँ से अच्छा खासा करेक्शन जो है देखने को मिल रहा है स्टॉक के अंदर। पाँच साल का भी अगर आप एक बार देखेंगे चार्ट पैटर्न तो ठीक ठाक चार्ट पैटर्न है। नीचे अगर देखेंगे तो एक एरिया जो निकल के आया है, जो बेस जो बना है वो बना है करीब चौदह सौ चालीस पचास के आसपास। तो ये वाला जो बेस है, अब मुझे लगता है जिस तरह तेरह सौ पचहत्तर रुपये तक जो है स्टॉक जो है लुढ़कता हुआ दिखा है। अब ये वाला बेस मुझे लगता है कि अब एक अनब्रेकल अनब्रेकेबल बेस है। जिस तरीके के जो है Results हैं, जिस तरीके की परफॉर्मेंस है एफ वाई ट्वेंटी टू की possibility F Y twenty three, F Y twenty four में जो है ये कंपनी और बेटर जो है काम करती हुई नज़र आए। तो यहाँ पे बिल्कुल जो है इसको बाई किया जा सकता है, होल्ड किया जा सकता है। नीचे चौदह सौ रुपये के आसपास का जो है स्टॉप लॉस लगा के और बिल्कुल जो है इस स्टॉक के अंदर बने रहना चाहिए। अपना भी एनालिसिस हालांकि एक बार ज़रूर कर लें, उसके बाद इस स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। Thank you for watching this video.